जय श्री राम प्यारे भक्तों, यह संकेत बताता है कि आपको भगवान का प्यार मिलने लगा है और भगवान के दर्शन भी अवश्य ही होंगे। प्यारे भक्तों, कई बार हमारे पास कमेंट आता है ऐसा कि जब हम भगवान का नाम जप करते हैं, भजन ध्यान करते हैं, तो उनके स्पंदन होता है। स्पंदन का मीनिंग प्यारे भक्तों वाइब्रेशन होना, लुप लुप होना। तो वो स्पंदन शरीर में कहीं पर भी हो सकता है, आपके आज्ञा चक्र में हो सकता है, आपके सहस्रार चक्र में हो सकता है, सिर के पिछले हिस्से में हो सकता है, कईयों के कमर में होता है, नाभि के पास होता है, हृदय के पास होता है। कहीं पर भी स्पंदन होना आपके शरीर में ये शुभ संकेत है, बहुत ही शुभ संकेत है। इसका मतलब ये है कि परमात्मा आपकी सोई हुई शक्तियों को जगा रहे हैं और वो अपना प्यार आपको देने की कोशिश कर रहे हैं। ये जितना ज़्यादा स्पंदन आपका बढ़ेगा ना, उतना ही अधिक भगवान का प्यार आपको मिलेगा, उसकी शक्तियाँ आपको मिलेंगी। क्योंकि प्यार करता है कोई किसी से, जब भी कोई किसी को कुछ देता है। जब परमात्मा आपसे प्यार करने लगे हैं तभी वो आपको अपनी शक्तियाँ देने की कोशिश कर रहे हैं। और प्यारे भक्तों, आज्ञा चक्र में स्पंदन होना तो बहुत ही बड़ा संकेत है। जिसके आज्ञा चक्र में स्पंदन होना शुरू हो गया है, यानी कि लुप लुप वाइब्रेशन होने लगी है, तो ये समझ लीजिए आपका दसवां दरवाज़ा खुलने वाला है। जब दसवां दरवाज़ा खुल गया तो तत्क्षण भगवान के दर्शन हो जाएंगे। यानी वाइब्रेशन का मतलब ये है कि प्यार तो मिल ही रहा है और भगवान के आपको दर्शन भी अवश्य होंगे, बशर्ते आपको अपनी साधना निरंतरता से करनी है। ये नहीं है कि अब आपको स्पंदन होने लग गया फिर आपने दस दिन छोड़ दी, तो जितनी आपने करी वो सब पीछे बराबर पहुंच जाएगी। फ़ायदा क्या हुआ फिर? उसको प्रतिदिन बढ़ाओ। आज आपने पंद्रह मिनट नाम जप किया, कल आप बीस मिनट करो, पच्चीस करो, आधा घंटा करो, प्रतिदिन बढ़ाओगे तभी आपको आगे ज़्यादा लाभ मिलेगा। जब भी ज़्यादा वाइब्रेशन और बढ़ेगी, ज़्यादा जितनी ज़्यादा वाइब्रेशन होगी उतनी ही शीघ्रता से आपको शक्तियाँ मिलेंगी, शक्तियाँ आपकी जागृत होंगी और भगवान के आपको दर्शन होंगे। ये संकेत यही बताता है। जिस किसी को भी ऐसा अनुभव होता है तो आप जो है प्रसन्न हो जाइए, ये शुभ संकेत है, भगवान आपसे मिलने के लिए तैयार हैं। जितनी ज़्यादा वाइब्रेशन जब आज्ञा चक्कर में होने लगेगी ना, हर कार्य करते करते भी, अभी तो देखो नाम जप करोगे, भजन ध्यान करोगे, जब ही आपको वाइब्रेशन होगी, लेकिन एक सिचुएशन ऐसी आ जाएगी जब आप नाम जप भी ना करोगे ना, कुछ भी कार्य कर रहे हो घर का, तो भी आपके यहाँ पर जो है आज्ञा चक्र में, आज्ञा चक्र मतलब जहाँ पे माताएं बहनें बिंदी लगाती हैं, जो नाक का अग्रभाग होता है उसको बोलते हैं आज्ञा चक्र। तो वहाँ ऐसे वाइब्रेशन होने लग जाती है, लुप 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 की आवाज़ आती है हल्की हल्की, आपको मतलब थोड़ा जैसे कुछ हिलता है ऐसे, उसको बोलते हैं वाइब्रेशन या स्पंदन। तो जितनी ज़्यादा वो आएगी तो वो एकदम ज़्यादा, जितना अब किसी का दरवाज़ा बार बार खटखटाओगे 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 तो अगला कितना भी सो रहा है वो सुनेगा, कभी तो खोल लेगा। तो जितनी ज़्यादा आप साधना के द्वारा अपनी इस वाइब्रेशन को बढ़ाओगे उतनी ही जल्दी वो दरवाज़ा खुलेगा और खुलते ही उसका साक्षात्कार निसंदेह होगा। प्यारे भक्तों, अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्यारे भक्तों।